कितने सालों से इसकी लिपाई पुताई नहीं करी। और रिंगाल होता है, रिंगाल से बनता है। और जैसे रोटी बनाने के लिए हो गया या आटा वगैरह रखने के लिए, बहुत सारी चीज़ों में इसका यूज़ होता है।
कमाल।
क्या कमाल था।
छोटे बच्चों का है वो,
क्या हमारे संतरे के पेड़ पे ना ढेर सारी मधुमक्खियां हैं, तितलियां हैं, और जो मधुमक्खियां होती है ना वो इस रस को शहद के रूप में बदलती है। इतनी ज़्यादा है ये चौक ना बिल्कुल सूख चुका है। तो अभी अपने ब्लॉग की शुरुआत भी हो चुकी है। करीब अभी सुबह के सात बज रहा है और मैं भी उठ के बिल्कुल रेडी हो चुका हूँ दिल में जाने के लिए। ये अभी यहाँ पे चौक को लिपाई पुताई करने का टाइम आ गया है, क्योंकि खेतों में जो फसल वगैरह है वो भी अब कुछ टाइम बाद चौक में पहुँच जाएगी, तो इसलिए इसको पूरा लिपाई पुताई करके रख देंगे। बाकी इस वाली जगह पे गोबर वगैरह तैयार हो गया है, मिट्टी इसमें तैयार कर दिया है। गोबर और मिट्टी का जो मिक्सअप होता है उसको चौक में लगाते हैं। और इनकी भी छुट्टी है तो ये भी घर पे ही रहेंगे। और आज देखो अभी हल्की सी धूप खिली हुई है, जोरदार तो है नहीं, बाकी धूप यहाँ पहुँच गई। अभी वैसे जो अपना जो घर है ना वो इस वाली जगह पे है और ये वाला घर है। और अभी मैं आ रखा हूँ दिलमी गांव में। बाकी यहाँ पे कुछ काम था वो काम निपटाया। अभी थोड़ा चाय वगैरह पी लेते हैं और उसके बाद मैं भी निकल जाता हूँ घर के लिए।
छोटे बच्चों का है वो वो झूला।
क्या है वो? तो मैं भी खेलूँगा इस पे
क्या करेंगे?
जैसे तुम।
इतना प्यारा है।
अभी जिस दिन इनकी छुट्टी रहती है ना ये घर पे तमाशा ही मचा देते हैं। ये झूला इतना रिस्की है ना, सीधे नीचे वाले खेत में जाना है। अंशिका का झूला ना ये रहा, अंशिका कुछ इस टाइप से झूला बना रखा है। इस टाइप से ना हम लोग बचपन में खेलते थे और बचपन की यादें ताज़ा हो गई। बाकी ये वाला ना काफ़ी रिस्की है, मत कर ओए छोटू मत कर, नीचे गिरेगा ना। बाकी इस वाले चौक में ना लिपाई पुताई का काम भी हो गया है। सुबह के टाइम पे जो गोबर वगैरह था, मिट्टी वगैरह, उसको मिक्सअप कर रहे थे। बाकी जब तक मैं घर पहुंचा तब तक ये भी कंप्लीट हो गया और इनकी शैतानियाँ तो चलती रहेंगी।
ब्रेकफास्ट करने के लिए मैं घर पे आया ना, एक साइड से खाना भी रख दिया और अभी मैं ब्रेकफास्ट कर लेता हूँ पहले। साइड से इस पर अभी दाल वगैरह रखी हुई है और बाकी आज इसकी लिपाई पुताई होगी। पता नहीं कितने सालों से इसकी लिपाई पुताई नहीं करी, तो आज इसका भी टाइम आ ही गया। इसकी याद तब आ गई क्योंकि चौक में लिपाई पुताई का काम चल रहा है। ये वैसे मतलब जो रिंगाल होता है रिंगाल से बनता है और जैसे रोटी बनाने के लिए हो गया या आटा वगैरह रखने के लिए बहुत सारी चीज़ों में इसका यूज़ होता है। वैसे रोटी के लिए परफेक्ट है क्योंकि इस पर रोटी ना गीली नहीं होती। जो हॉट हॉटपॉट होता है उस पर रोटियाँ गीली हो जाती है, मतलब बेकार हो जाती है। इस वाले संतरे के पेड़ पे ना ढेर सारी मधुमक्खियां हैं, तितलियां हैं और जो मधुमक्खियां होती हैं ना वो इस रस को शहद के रूप में बदलती हैं और अपने छत्ते पे ले जा लेती हैं, तब जाके शहद तैयार होता है। और वैसे इस वाले छत्ते पे ना मधुमक्खियां रहती हैं और कुछ टाइम बाद जैसे ये मतलब सारा जो फूल वगैरह का माहौल है ये ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद वो शहद वगैरह तैयार कर लेंगे। तो इस पर भी ना एक डब्बा करीब शहद निकल ही जाता है हर एक साल, तो इतना बहुत है अपने लिए। आजकल धूप इतनी ज़्यादा है, ये चौक ना बिल्कुल सूख चुका है। लगभग दस बजे के करीब इसकी लिपाई पुताई हुई थी और अभी बारह एक बजे के करीब ना ये पूरा सूख चुका है। कुछ कुछ जगह पे रह गया तो लगभग ढाई तीन बजे तक ये पूरा सूख जाएगा। अभी इस पे ना कहीं पे पैर रखो तो अभी मतलब ये हल्का सा गीला है। अभी करीब शाम के लगभग चार बज चुका है और जो धूप थी ना वो भी पूरी निकल चुकी है। और जैसे ही धूप निकली इधर देखो पूरा धुंध ही धुंध लग रहा है। बाकी सुबह के टाइम पे बहुत तेज़ धूप हो रही थी और अभी देखो चार बजे के करीब धूप ही निकल गई, मतलब यहीं पे नहीं सारी जगह धूप निकल चुकी है। बाकी इधर के साइड देखो कितनी सारी धुंध लगी पड़ी है। और बाकी इधर चौक देखो पूरा लगभग लगभग सूख ही चुका है। उधर सीढ़ी के साइड रह गया क्योंकि वहाँ पे धूप लगी नहीं होगी तो इस वजह से सूखा नहीं है। बाकी इस साइड तो अच्छे से सूख चुका है।
अभी करीबन पाँच तो बज ही चुका है और अब जाके मैं भी मस्तूरा निकल रहा हूँ और इनका सुबह से अभी तक ना चल ही रहा है, अभी बंद ही नहीं हुआ। बाकी चलता हूँ यार। तो अभी करीब रात के लगभग आठ साढ़े आठ तो हो ही चुका है। बाकी ये लोग भी आ चुके हैं खाना खाने के लिए। बाकी मैं भी आप लोगों से विदा लेता हूँ। होप आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। मिलता है आपको एक नए दिन के साथ नई सुबह के साथ। फिलहाल के लिए bye, take care, have a sweet dreams, good night, bye bye.